स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel Keshav zone में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Bihar Amin 1767 Post के बारे में, LPA-39/2022 का अपडेट के बारे में। आज आप लोगों को जो यहाँ पे Good News यहाँ पे 100% मिलेगी। इसके बारे में क्या कुछ अपडेट निकल के आ रही है सारी अपडेट मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो इसके लिए वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ subscribe कर दीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, जिससे मुझे और भी वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ। कल मैंने शाम में एक वीडियो डाली थी जिसमें आप लोगों को बताया था कुछ ओपोजिशन के कारण जो है आप लोगों का यहाँ पे डेट को जो है आगे कर दिया गया, 18 अक्टूबर कर दिया गया है, ठीक ना। तो वहाँ पे बहुत सारा मुझे ये कमेंट आने लगा कि क्या आप कोर्ट में मौजूद थे या जो है यहाँ पे डेट को जो आगे किया गया है एडजॉर्न करके आगे कर दिया गया, एडजॉर्न किया गया है तो नहीं होगी कल सुनवाई। इसके बारे में मैं आपको उसको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ जिसने ये बात बोला है, और मैं आप लोगों को बता देता हूँ आज आप लोगों को 100% यहाँ पर Good News मिलेगी। और कल जो हुई है 1767 Post के जो है पक्ष में ही यहाँ पे बातें रखी गई है और हम लोगों के फेवर में ही है कोर्ट, ठीक ना। तो इसके बारे में यहाँ पे सबसे पहले अपडेट देखेंगे कि जो भी अपडेट है LPA-39 का उसका स्टेटस क्या शो कर रहा है अभी, ठीक ना। तो अभी का जो स्टेटस यहाँ पे शो कर रहा है यहाँ पे देख सकते हैं केस जो है LPA-39/2022 है, 18 जनवरी 2022 है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे आइएगा तो यहाँ पे एक्शन डेट जो था 17 अक्टूबर 2022 था, ठीक ना, जिसको एक्सटेंड कर दिया गया है, ठीक ना, एडजॉर्न किया गया था, लेकिन हम लोगों के कल पक्ष में ही जो है 1767 Post के जो है फेवर में ही थी बातें। तो यहाँ पे देख सकते हैं केस का लिस्ट का सीरियल नंबर आज भी 4 ही शो कर रही है। अगर ऐसा रहता, अगर आज इसका सुनवाई नहीं होती, आज इसका 100% बातें नहीं होती, तो यहाँ पे 18/10/2022 जो शो कर रहा है आप लोगों का, यहाँ पे केस का सीरियल नंबर जो 4 शो कर रहा है ये शो ही नहीं करता, अन्यथा ये जो है 100 प्लस शो करता है, ठीक ना। तो ये बात सोच समझ के कम से कम कमेंट कीजिए कि कम से कम जो भी बोल रहा हूँ सही बोल रहा हूँ। यहाँ पे जो भी अपडेट आता है क्लियर करके अपडेट देता हूँ मैं, ठीक ना। ऐसा नहीं कि कुछ मन हुआ वीडियो बना के डाल दिया, ऐसा कुछ नहीं करता हूँ मैं। जो भी अपडेट आती है वो क्लियर आता है। आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ देख सकते हैं, आप लोग स्टेटस में भी जाके देख सकते हैं और यहाँ पे डेट भी देख सकते हैं 18/10/2022 है और आपका 4 ही शो करा, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ पे जो एक पीडीएफ दिया जाता है उसमें अगर हम लोग बात करें तो उसका भी मैं आपको दिखा देता हूँ क्लियर। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे सारा कुछ दिया गया, 39 2022, 23/10/2020 सारा एडजस्ट कर दिया गया था, ठीक ना, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद जब आप नीचे आएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है यहाँ पे adjourned prayed for the behave of petitioner let these matter be list on 18 October 2022, Ashutosh Kumar ji justice. यहाँ पे मैं आप लोगों को क्लियर कर दिया। तो आज आप लोगों का 100% यहाँ पे सुनवाई होने की संभावना है, 100% हो ही जाएगा, बस ऊपर वाला कृपा रहे तो आज आप लोगों का यहाँ पे क्लियर कर दिया जाएगा। तो यही कुछ आप लोगों के लिए अपडेट थी। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए चैनल को subscribe करें। अगर आपके मन में किसी प्रकार का डाउट है तो आप मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।